स्वागत है आप सभी का बिहार स्वास्थ्य विभाग लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज स्वास्थ्य विभाग में कैबिनेट की बड़ी बैठक हुई है। उस बैठक में क्या-क्या फैसला लिया गया है, anm 10709 भर्ती से संबंधित कुछ फैसला लिया गया है या नहीं, और medical college के लगभग 207 शिक्षकों के पद को अपग्रेड किया गया है और anm 10709 भर्ती को पूरा कराने के लिए जो प्रश्न उठाया गया है उस पर क्या फैसला लिया गया है, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों आप लोगों से केवल एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, ताकि इसी तरह के जो लेटेस्ट अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं ये सीएम नीतीश कुमार जी का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है। इस ट्विटर अकाउंट के जरिए सीएम नीतीश कुमार ने साफ-साफ ट्वीट किया है कि सोमवार को कैबिनेट की बैठक हुई है। उस बैठक में बिहार के विकास और जनकल्याण से जुड़े कई महत्वपूर्ण फैसलों को मंजूरी दे दी गई है। अर्थात दोस्तों हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि सोमवार को कैबिनेट की मीटिंग होने वाली है। उस मीटिंग में anm 10709 भर्ती से संबंधित जो प्रश्न था काउंसलिंग के लिए कि आखिरकार काउंसलिंग पहले संभावित थी और काउंसलिंग संभावित होने के बाद उस भर्ती को एग्जाम के आधार पर क्यों पूरा किया जा रहा है, उस प्रश्न को कैबिनेट की मीटिंग में उठाया जाएगा या नहीं, आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को एक बार बिना स्किप किए आप पूरा देखिएगा। दोस्तों सबसे पहले हम बात करें medical college के 207 शिक्षकों के पद को अपग्रेड किया जा चुका है। ये बहुत बड़ा फैसला कैबिनेट की मीटिंग में हुआ है। अर्थात medical college के लगभग 207 शिक्षकों के पद को जो अपग्रेड किया गया है उसमें क्या, किस विभाग में तैनाती होगी और किस जिले में तैनाती होगी, इसके लिए आ, जो नियम और नियमावली लागू की गई है वो आखिरकार क्या लागू की गई है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि medical college के <clears throat> 207 शिक्षकों के पद को अपग्रेड किया गया है। राज्य के medical college अस्पतालों की मान्यता बहाली को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने बहुत बड़ा निर्णय लिया है। कई एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर के पदों को अपग्रेड करने की अधिसूचना जारी की जा चुकी है। राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग एमएससी के निरीक्षण को ध्यान में रखते हुए पदों का उत्क्रमण किया गया है। विभाग के अनुसार 21 सहायक प्रोफेसर को एसोसिएट प्रोफेसर और एक सौ छियासी एसोसिएट प्रोफेसर के पद को प्रोफेसर में उत्क्रमित किया गया है। सूत्रों ने बताया कि 10 वैसे चिकित्सक के पद को उत्क्रमित कर प्रोफेसर बना दिया गया है, जो पहले नियमित एसोसिएट प्रोफेसर नहीं थे। ऐसे चिकित्सक को असिस्टेंट प्रोफेसर से दो पद ऊपर नियमित किए बिना ही पदों को दो बार उत्क्रमित कर दिया गया है। उसके बाद कई जिलों में तैनात होंगे नए सिविल सर्जन। स्वास्थ्य विभाग ने बहुत बड़ा फैसला लिया है, अर्थात स्वास्थ्य विभाग में जो फैसला लिया है वो किसके पक्ष में होने वाला है। आपको बता दें कि जहां पर स्वीकृत पद से अधिक संख्या में प्रोफेसर हो गए हैं, जबकि राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में एक सौ पैंसठ एसोसिएट के पद रिक्त हैं। ऐसे में दूसरी ओर स्वास्थ्य विभाग ने पटना सहित अन्य जिलों में नए सिविल सर्जनों की तैनाती की जो प्रक्रिया है वो पहले ही शुरू कर दी है और पटना में नए सिविल सर्जन तैनात होंगे, जबकि अन्य जिलों में सिविल सर्जन का जो पद प्रभार में दिया गया है वो उनकी तैनाती की जो प्रक्रिया है वो प्रारंभ हो चुकी है। तो दोस्तों, एक प्रकार से देखा जाए कि बिहार में लगातार बहुत बहुत से फैसले लिए जा रहे हैं। सबसे पहला जो फैसला लिया गया था वो स्वास्थ्य विभाग में जितने भी खाली पड़े पद थे उनको भरने का फैसला लिया गया था। उसके बाद दूसरा जो फैसला आया वो anm 10709 भर्ती से संबंधित आया। अर्थात गवर्नमेंट ने साफ निर्देश यही कहा है कि बिहार में जितने भी स्वास्थ्य विभाग में खाली पड़े पद हैं, चाहे वो लैब टेक्नीशियन के हों, सिविल सर्जन के हों या एएनएम के पद हों, उनको जल्द से जल्द भरा जाए। हमने आपको पिछले वीडियो के माध्यम से भी विज्ञापन को दिखाया था और उसमें ये भी बताया गया था कि राज्य में अभी भी 4 लाख से ज़्यादा पद ऐसे हैं जो रिक्त हैं, जो पुलिस और स्वास्थ्य विभाग के पद हैं, उनको जल्द से जल्द भरा जाएगा। तो दोस्तों, एक बात क्लियर है कि जो बिहार की गवर्नमेंट है वो लगातार यही प्रयत्न कर रही है कि स्वास्थ्य विभाग में जितने भी पद हैं उनको जल्द से जल्द भर लिया जाए, क्योंकि चुनाव आने वाला है, चुनाव की जो प्रक्रिया है वो निर्धारित होगी। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग के जरिए युवाओं को एक प्रकार से बेहतर विकल्प मिलने का मौका मिलेगा और उनको रोजगार के अवसर भी प्रदान किए जाएंगे। ऐसे में गवर्नमेंट की जो स्कीम है वो लगातार निरंतर कार्य कर रही है और निरंतर कार्य करने के दौरान ही उनका जो परिणाम है वो स्पष्ट रूप से साफ दिख रहा है।
सबसे पहले स्वास्थ्य विभाग का जो विज्ञापन है उसको निकाला जाएगा, उसके बाद कितने पद रिक्त हैं उस रिक्त पदों की संख्या को भरा जाएगा। अर्थात जो कैबिनेट की बैठक हुई है उस बैठक में अहम मुद्दे पर बात की जा चुकी है और anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में फैसला लिया गया है या नहीं, आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे। तो दो-, दोस्तों हम आपको बता दें कि बिहार में लगातार स्वास्थ्य विभाग में कई बड़े फैसले लिए जा रहे हैं, चाहे वो लैब टेक्नीशियन के हों, चाहे वो सिविल सर्जन के हों, चाहे वो डॉक्टर के हों या अन्य पदों के लिए। गवर्नमेंट का लगातार यही प्रयास है कि स्वास्थ्य विभाग को जो रीढ़ की हड्डी है उसको जल्द से जल्द मजबूत किया जाए और युवाओं को बेहतर विकल्प का रास्ता चुना जाए। ऐसे में गवर्नमेंट ने लगातार यही प्रयत्न है और anm 10709 भर्ती प्रक्रिया से संबंधित कैबिनेट की मीटिंग में फैसला लिया गया है या नहीं, तो हम आपको बता दें कि सोमवार को कैबिनेट की मीटिंग हुई है। सोमवार को कैबिनेट की मीटिंग हुई थी, तो उस मीटिंग में anm 10709 भर्ती से संबंधित आ, ये प्रश्न उठाया गया था कि आखिरकार बिहार में पहले anm 10709 भर्ती प्रक्रिया की जो नियुक्ति का निर्धारण था वो काउंसलिंग का आधार था। आपने काउंसलिंग की जो प्रक्रिया थी उसको विज्ञापन के जरिए निकाल दिया था और लगभग एक से डेढ़ साल बीत जाने के बाद नई नियमावली लागू हुई और नई नियमावली लागू होने के बाद anm 10709 भर्ती से संबंधित जो प्रक्रिया है उसको एग्जाम के आधार पर पूरा किया जा रहा है। ऐसे में आज जो छात्र हैं वो काफ़ी नाराज़ हैं। तो इस anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में क्या फैसला अब बदलने लायक है या नहीं, तो दोस्तों आज जो कैबिनेट की बैठक हुई थी उस बैठक में आ, अधिकारियों के द्वारा साफ स्पष्ट रूप में यही निर्देश मिल रहा था कि anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में जो निकाली गई थी वो संविदा anm वाले अभ्यर्थियों को खास तौर पर नियुक्ति करने के लिए निकाली गई थी, इसलिए काउंसलिंग की प्रक्रिया निर्धारित की गई थी। तो उस, तो उसमें 2007 से काफ़ी ऐसे छात्र थे जो संविदा के पद पर निर्धारित किए गए थे। अगर उनकी मेरिट हाई होती तभी उनका सिलेक्शन Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में हो सकता था। अगर उनकी मेरिट हाई नहीं होती तो Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में उनका सिलेक्शन नहीं हो, हो, हो पाता।
ऐसे में आयोग की जो कैबिनेट की मीटिंग हुई थी और सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मीटिंग का जो कार्य था, उस मीटिंग में इस फैसले पर यही निर्णय बताया गया कि अगर सभी छात्र anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम देंगे तो उनको काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि अब स्वास्थ्य विभाग में जितने भी खाली पड़े पद हैं उनको एग्जाम के आधार पर ही पूरा किया जाएगा। अर्थात एग्जाम की जो प्रक्रिया है वो हब हर वैकेंसी में बिहार में लागू होगी। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग अगर एग्जाम कराने का निर्णय लिया है तो एक प्रकार से बहुत बड़ा निर्णय लिया है और ये निर्णय जो है वो छात्रों के हित में लिया है। अर्थात जो एग्जाम की प्रक्रिया है वो छात्रों के हित में ही होने वाली है। गवर्नमेंट ने साफ शब्दों में पहले ही कहा था कि संविदा एएनएम के जो छात्र हैं वो अपनी तैयारी नहीं कर पाते, क्योंकि वो लगातार कार्य करते रहते हैं और एएनएम के पद पर नियुक्त भी हैं। ऐसे में गौर आयोग और गवर्नमेंट के माध्यम से संविदा वाले छात्रों को पहले ही 40% का जो आरक्षण का प्रावधान था उसको दिया गया था। अर्थात आरक्षण में कोई बदलाव नहीं किया गया। जो 40% का आरक्षण संविदा वाले छात्रों को मिलना था वो आयोग के माध्यम से दिया जा चुका है। ऐसे में अब एग्जाम बदलने का कोई नियम नहीं हो सकता। अर्थात आयोग के माध्यम से भी स्पष्ट रूप से कहा जा चुका है कि अगर anm 10709 भर्ती प्रक्रिया को एग्जाम के आधार पर पूरा किया जाएगा तो इसमें योग्य एएनएम अभ्यर्थियों की नियुक्ति हो सकेगी। इसलिए अगर संविदा वाले छात्रों को काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है तो उनको 40% का आरक्षण का जो प्रावधान है उसको गवर्नमेंट के माध्यम से पहले ही दिया जा चुका है। जो 40% का आरक्षण है, अगर संविदा वाले छात्र चाहें तो इस 40% के आरक्षण के मुताबिक ही अपना सिलेक्शन पा सकते हैं। तो दोस्तों एक प्रकार से तो क्लियर ही है कि गवर्नमेंट ने साफ शब्दों में स्पष्ट कर दिया है कि अब anm 10709 भर्ती की जो बहाली की प्रक्रिया है, जो उसका निर्धारण है, जो आयोग की नीति है, अब उस नीति में किसी भी प्रकार का कोई संशोधन नहीं किया जा सकता। अर्थात दोस्तों एक प्रकार से क्लियर है कि आयोग की जो नीति है उसमें कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। तो एक प्रकार से देखा जाए कि इस भर्ती को जो आधार माना गया है, एग्जाम का आधार, क्या इसी आधार पर इस भर्ती को पूरा किया जाएगा कि बीच में बदला जाएगा? तो दोस्तों हम आपको बता दें कि इस भर्ती का जो आधार माना गया था एग्जाम, इसी आधार के मुताबिक कैबिनेट की जो बैठक हुई है उस बैठक में साफ-साफ यही सूत्रों से खबर मिल रही थी कि जो कैबिनेट की बैठक हुई है उस बैठक में एग्जाम को के द्वारा ही इस भर्ती को 100% पूरा किया जाएगा और एग्जाम की प्रक्रिया ही लागू होगी। आयोग किसी भी प्रकार का कोई हस्तक्षेप इस भर्ती में नहीं करेगा और ना ही इस भर्ती में किसी भी प्रकार की संशोधन की प्रक्रिया अब लागू होगी। जल्द ही छात्रों का एग्जाम का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा और एग्जाम के शेड्यूल जारी होने के बाद सभी छात्रों को एग्जाम की प्रक्रिया से गुजरना होगा, अर्थात एग्जाम देना अनिवार्य है। जितने भी छात्र एग्जाम में सिलेक्टेड होंगे उसके बाद उनकी काउंसलिंग होगी और उसी काउंसलिंग के आधार पर ही उन छात्रों का नियुक्ति पत्र का जो वितरण का कार्यक्रम है वो दिया जाएगा।